जब तक हम अपने सेलिंग स्किल को नहीं जान पाएंगे, हम कभी भी अपने जीवन के लक्ष्य को पाने के योग्य नहीं बन सकते। बेचने का प्रोफेशन एक्साइटिंग और इनाम देने वाला यानी रिवार्डिंग होता है। यह आर्थिक फाइनेंशियली और भावनात्मक इमोशनल दोनों रूपों में इनाम देने वाला होता है। यह हताशा डिप्रेसिंग और निराशापूर्ण फ्रस्ट्रेटिंग भी होता है। यह इस सोच एटीट्यूड पर बहुत निर्भर करता है कि एक इंसान सफलता और असफलता को कैसे झेलता है। जब हम एक सेल करते हैं, भावनात्मक रूप से उत्साहित हो जाते हैं। जब हम कोई सेल नहीं कर पाते, तब हम अपने आप को हारा हुआ, रिजेक्टेड एंड डिजेक्टेड मानते हैं। जब एक सेल्समैन महसूस करता है कि सेल्स प्रोफेशन सिर्फ सेल या बेचने का प्रोफेशन नहीं है, बल्कि इससे दूसरों की मदद और उनकी समस्याओं को सुलझाया जाता है, तब उनकी लाइफ में असली चेंज आता है, तब उनकी जिंदगी में असली फर्क पड़ता है। इस प्रोफेशन में सफल होने के लिए एक इंसान को साबित किया हुआ वो तरीका अपनाना चाहिए, प्रूवन एंड रिपीटेबल मेथड, जिसे उसे बार बार दोहराने से वही नतीजे आ सकें, जिससे उसे निरंतर पॉजिटिव परिणाम मिल सकें। ग्राहकों को परखने की पहचान और उनका सही मार्गदर्शन करने के जरिए एक अच्छा सेल्समैन सही या पॉजिटिव नतीजा लाता है। पॉजिटिव परिणाम को पाने के लिए वो बेचने का प्रभावी तरीका अपनाता है। वास्तव में इस प्रक्रिया को दोहराने से वही नतीजा आता है। जहां सेल्समैन इस प्रोफेशन में आजादी और स्वतंत्रता की खोज करता है, वहीं ज्यादातर अच्छे सेल्स प्रोफेशनल यह महसूस करते हैं कि, कि सफलता संकल्प और स्वयं के अनुशासन से आती है और इसी से निरंतर तरक्की होती है। जो अच्छे परफॉर्मर होते हैं उन्हें बौद्धिक, मानसिक और नैतिक सहयोग की आवश्यकता महसूस होती है। कभी-कभी पीठ पर शाबाशी की और कभी-कभी पीछे से धक्का देने की जरूरत होती है। ठीक एक खिलाड़ी एथलीट की तरह जिसे एक कोच की जरूरत होती है, एक अच्छे सेल्स प्रोफेशनल को भी एक कोच की जरूरत होती है। एक अच्छे कोच की भूमिका है लोगों के झुंड को एक संगठित टीम में बदलने की। इस टीम में हर खिलाड़ी एक स्टार परफॉर्मर बनता है। बेचने के प्रोफेशन में समस्या को गहराई से समझकर अपने कार्यों की अनुभूति और ईमानदारी के द्वारा सही समाधान प्रदान करना होता है, ताकि आपसी व्यवहारिक लेन देन दोनों के लिए फायदेमंद हो। बेचने का प्रोफेशन शतरंज के खेल की तरह है, जिसमें एक अच्छा खिलाड़ी अपने विपक्षी के आगे चलने वाली सभी चाल का मुआयना पहले करता है, प्री-एम्प्ट्स, और उसके अनुसार आगे बढ़ने की योजना बनाता है। एक अच्छे प्रोफेशनल की तुलना ऑटो पायलट से की जाती है। ऑटो पायलट का मतलब क्या होता है? ऑटो पायलट का मतलब होता है जैसे प्लेन में, हवाई जहाज में इतनी सारी बाधाओं और खराब मौसम के बावजूद एक हवाई जहाज अपने सही रास्ते पर कैसे चलता रहता है।
अगर आप यही सवाल प्लेन के कैप्टन से पूछें तो वो बताएंगे कि कंपास और लाल बत्ती जो लगातार ब्लिंक करती रहती है, यानी जलती बुझती रहती है, कभी भी जब ऐसा होता है कि जब एयरक्राफ्ट यानी प्लेन अपने रास्ते से भटक जाता है, लेकिन जैसे ही ऐसा होता है उसी समय ऑटो पायलट इसे ट्रैक पर या सही रास्ते पर वापस ले आता है। अब जरा ध्यान से सोचें कि क्या यही चीज हमारी जिंदगी में भी लागू नहीं होती है? क्या हम भी कभी-कभी जीवन में रास्ते से भटक या इधर-उधर नहीं हो जाते? और क्या हमें भी ऐसे ही एक ऑटो पायलट की जरूरत नहीं है जो हमें सही रास्ते पर ले आए? वो ऑटो पायलट क्या है जो आदमी को ट्रैक पर या सही रास्ते पर लाता है? वो ऑटो पायलट हैं ये क्वेश्चंस, ये सवाल। अगर ये सवाल आप अपने आप से रोज सुबह और शाम दो दो तीन तीन बार या जब भी आप डाउन अपने आप को महसूस कर रहे हो, अगर ये सवाल आप अपने आप से करते रहेंगे और इनके जवाब, अगर इनके जवाब आपने लिख लिए, इन सवालों के जवाब ही आपको ऑटो पायलट बना देंगे। आप खुद अपने आप सही ट्रैक पे वापस आ जाएंगे। जैसे ही आप पटरी पर से उतरेंगे वैसे ही ये सवाल और इन सवालों के जवाब आपको ट्रैक पर वापस पहुंचा देंगे। वो सवाल क्या हैं, आइए देखते हैं। वो सवाल हैं, नंबर वन, पहला क्वेश्चन है what do I really want, यानी ये विजन दिखाता है। विजन मतलब होता है लक्ष्य, कि मैं वास्तव में चाहता क्या हूं। सेकंड क्वेश्चन है what is important about it, यानी यहां पे आएंगे वैल्यूज। वैल्यूज क्या होते हैं? मूल्य हैं, सिद्धांत हैं या उसूल, कि आपके लिए सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट क्या है, है ना, इसके बारे में इंपॉर्टेंट क्या है। थर्ड क्वेश्चन आएगा how will I get it, यानी मेथड्स, कि मुझे क्या चाहिए। फिर अगला क्वेश्चन है कैसे चाहिए, डू द मैथ, यहां पे मैथ लगानी है, डू द सिंपल मैथ, कि कैसे हम उस चीज को पाएंगे। Number four, what is preventing me from having it, यानी ऑब्स्टिकल्स, बाधाएं क्या क्या आ रही हैं मुझे मेरा लक्ष्य पाने में, मुझे मेरा मकसद पाने में, मुझे मेरा पर्पस, उद्देश्य पूरा करने में कौन कौन सी ऑब्स्टिकल्स आ रही हैं, कौन कौन सी चीजें मुझे रोक रही हैं उस चीज को पूरा करने के लिए। वो साफ साफ लिखिएगा, इसमें थोड़ा टाइम लगाइएगा, अगर टाइम लगे सोच के ध्यान से बहुत इत्मीनान से सारे सवालों के जवाब देना है, क्योंकि ये आपकी लाइफ तय करेंगे, बिलीव मानिए, trust me. How will I know I am successful, यानी मेजरमेंट्स। अब आप जानेंगे कि कैसे जानेंगे कि आप सक्सेसफुल हैं, आपकी निगाह में सक्सेस का क्या मतलब है। अपने जवाबों को रिकॉर्ड करें और फिर चमत्कार देखें।
इन सवालों के जवाब लिखें एक पेपर पे, फिर उन्हें बोल के रिकॉर्ड कर लें और रोज सुबह, दोपहर, शाम, नहीं तो सुबह शाम जरूर सुने और फिर आप अपनी लाइफ में देखेंगे चमत्कार। अगर चमत्कार पे विश्वास नहीं है तो चमत्कार आपकी लाइफ में अपने आप दिखेगा, आप विश्वास करने लगेंगे कि चमत्कार होता है या नहीं होता है। और मुझे thanks बाद में बोलेंगे, thanks me later.